दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। उम्मीदवार जा सक जा सकते हैं हाई कोर्ट अपनी एग्ज़ाम डेट को पोस्टपोन को लेकर। दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ पा रही है, क्योंकि कुछ उम्मीदवार चाहते हैं कि जो आरपीएससी की आरएस की जो एग्ज़ाम है उसकी जो डेट है उसे कुछ दिनों के लिए आगे किया जाए और इसको लेकर उम्मीदवार लगातार अपने आवाज़ को जो है वो बुलंद कर रहे हैं। और दोस्तों, ऐसा करना उम्मीदवारों के लिए बिल्कुल ही यहाँ पर जो है जायज़ है, क्योंकि अगर इतने सारे एग्ज़ाम डेट एक साथ यहाँ पर जो है जो साथ में आएँगे तो उम्मीदवारों की जो भर्ती की प्रक्रिया है उस प्रक्रियाओं के लिए उम्मीदवारों के लिए एक बड़ा झटका लग सकता है। क्यों दोस्तों ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है कि यहाँ पर कंपटीशन जो एग्ज़ामों की तैयारी है वो उम्मीदवार हर एक लेवल पर करता है और उसके लिए हर एक फॉर्म को उम्मीदवार फिल करता है जो उसके टच में रहता है। तो ऐसा ही दोस्तों यहाँ पर जो है आप सभी के तीन एग्ज़ाम डेट जो हैं एक साथ आ रहे हैं और इसको लेकर जो उम्मीदवार वो चिंतित हैं कि तीनों एग्ज़ाम डेट के एक साथ यहाँ पर जो है मिलने से यहाँ पर दो परीक्षाओं को उम्मीदवारों को छोड़ना पड़ेगा। तो इसको लेकर क्या उम्मीदवार हाईकोर्ट में जा सकते हैं, क्योंकि ऐसी अपडेट लगातार सोशल मीडिया ग्रुपों के अंदर, टेलीग्राम चैनलों के अंदर लगातार कही जा रही है। पर दोस्तों क्या इन सभी से जो यहाँ पर आरएस की जो एग्ज़ाम है आरपीएससी क्या पोस्टपोन करेगा या नहीं करेगा, तो उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को देने वाला हूँ। तो बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल study zone के साथ। जैसा कि दोस्तों आप सभी को सबसे पहले पता है कि यहाँ पर पीओ की जो एग्ज़ाम है वो 33 परसेंट एक अक्टूबर को होनी है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की यहाँ पर जो है पीसीएस की एग्ज़ाम है वो यहाँ पर एक अक्टूबर को होनी है। पर दोस्तों इन दोनों की जो एग्ज़ाम सेंटर और एडमिट कार्ड है वो यहाँ पर जारी कर दी गए हैं। पर दोस्तों आरपीएससी की जो आरएस की जो एग्ज़ाम है इसकी एडमिट कार्ड ना एग्ज़ाम सेंटर जारी किए गए हैं। इसको लेकर कहीं ना कहीं एक होप लगाया जा रहा है कि जो एग्ज़ाम है वो आरपीएससी पोस्टपोन कर सकता है। पर दोस्तों क्या रियली फैक्ट है वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। जैसा कि दोस्तों अधिकारियों से जो अपडेट मिल रहा है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पड़ रहा है। क्यों ऐसा मैं बता रहा हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है कि इस भर्ती के अंदर उम्मीदवारों को अपने इस फॉर्म फिलअप करने के लिए कम से कम उनकी मिनिमम क्वालिफिकेशन वो ग्रेजुएट होनी चाहिए, तभी वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इसके अंदर यहाँ पर हर एक उम्मीदवार जो आ रहा है आरएस के भी अंदर आ रहा है, आईबी पीओ के अंदर आ रहा है और साथ ही यहाँ पर जो है पीसीएस के अंदर भी आ रहा है। तो यहाँ पर वो तीनों फॉर्म जो है कम से कम 50 परसेंट उम्मीदवारों ने फिल किए हैं। और यहाँ पर वही उम्मीदवार जो इस इस वैकेंसी पर दोस्तों आवाज़ उठा रहे हैं, जिनकी जो एग्ज़ाम डेट है वो यहाँ पर जो है क्लास कर रही है इन चीज़ों को लेकर।
पर दोस्तों हाई कोर्ट में जाने से क्या उम्मीदवारों को राहत मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो दोस्तों यहाँ पर हाई कोर्ट में अगर उम्मीदवार ने पार्टीशन फाइल भी किया तो बहुत ही कम चांसेस है, क्योंकि इतने कम समय में यहाँ पर जो है शॉर्ट नोटिस में एग्ज़ाम डेट को चेंज करना, यहाँ पर वो पॉसिबिलिटी बिल्कुल ही नहीं बन रही है। और दोस्तों लगातार बताया जा रहा है कि कल या परसों के अंदर में आप सभी की जो एग्ज़ाम सेंटर है और एडमिट कार्ड है वो दोनों ही आरपीएससी जो है वो रिलीज़ कर देगा। यानी कि जो पोस्टपोनमेंट की जो चांस है दोस्तों वो बिल्कुल ही यहाँ पर जीरो परसेंट लग रही है। और ऐसा होता है तो यहाँ पर दोस्तों एग्ज़ाम डेट पोस्टपोन करने को लेकर अगर सरकार द्वारा यहाँ पर दबाव बनाया जाता है तब जाकर इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जा सकता है, वरना दोस्तों यहाँ पर आप सभी की एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं की जाएगी, क्योंकि पोस्टपोन करने के बाद आप सभी को पता है कि आचार संहिता लगने वाली है, फिर राजस्थान के अंदर एग्ज़ाम कराना और भी कितना मुश्किल हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों बहुत ही कम उम्मीद है कि जो आरपीएससी है वो आरएस की जो एग्ज़ाम है उसे यहाँ पर वो पोस्टपोन करेगा। तो जैसे ही देखते हैं दोस्तों आरपीएससी की तरफ से क्या अपडेट आती है, क्योंकि अधिकारियों द्वारा यही बताया गया है कि यहाँ पर जो है कल या परसों में आप सभी की जो जो सेंटर है और जो एडमिट कार्ड है वो यहाँ पर अलाउ कर दिया जाएगा। तो जो भी और अपडेट आएगी आप सभी को आरपीएससी की तरफ से जरूर बताया जाएगा। तो आप सभी की क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब दोस्तों जय हिंद।